हम जब भी कभी शिकायत करते हैं तो गलत आदमी के साथ बैठ कर शिकायत करते हैं कि सही आदमी जो उसके उपर कुछ कर सकता है उसके पास में शिकायत करते नहीं है और ज्यादा तर हम इनेक्षन में होते हैं मतलब करुती करते नहीं और शिकायत करते हैं और उससे हमारे जिन्देगे में क्या आसर पढ़ता है हम आज देखने वाले आज के वीडियो में तो आपका स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर धिपक्र केड़ेकर मैं मनोविकार सेक् पास में भरती करते हैं और श्यारों के अलावा भरती करते हैं दोनों वेवस्ता हमारे पास में ठाना में हमने अभी नए हॉस्पिटल में हमको शिफ्ट कर लिया है वहां भी काफी सारी सुवीदा है हमारा जो मिशन है हो है mental health for all सबके लिए मानसिक स्वास्त्य और भारत है जो मारे पास में पेशन आते हैं वो डिप्रेशन के या एंग्जाइटी के या पैनिक एड़क के हिस्टेरिया के जो भी कोई आते हैं पेशन तो उसमें एक चीज मैंने देखिए कि वह उनका नेचर जो वह कंपलिनिंग रहता है शिकायत करते रहते हैं और होता ग मेरी पत्नी कैसी है और उसकी शिकायत में बॉस के साथ में हैं दोस के साथ में करता हूं और आफिस में कैसा कैसी तकलिव है और उसकी शिकायत में जाके पत्नी के साथ में करता हूं और दोनों भी केस में दोनों उसमें कुछ नहीं कर सकते हैं बॉस को बोलना मेरी लिए बह उसके लिए साहस लगता है कि देख तुम्हारा सुबह ये ये है मेरा सुबह ऐसा ऐसा है और मुझे आपका ये ये पसंत नहीं है ये बोलने के लिए साहस लगता है कि फिर जगरा जंजट का डर लगता है कि अब याज से आप ठान लो कि आपने करना क्या है कि शिकायत करने के बढ़े यह आपको ऐसा लगता है कि सामने वाले में कुछ चेंज होना चीए तो शिकायत के बदले उसको रिक्वेस्ट करो बिंती करो आप कुछ तो भी कुरुति करो उसके लिए कुछ तो भी कुरुति करने के लिए बोलो और सफल लोग यही करते हैं आपको ऐसा लगता है कि मैं परिशिटी को बदल नहीं सकता हूं तो जय उसको स्विकार करो यह वासे निकल जा पत्नी से नहीं पट रहा है तो रिष्टा कांसरिंग लो या डाइवर्स ले लो आपको यही काम अच्छा नहीं लगता है कंपनी अच्छे नहीं लगती है तो वहां शिकायत करने के बदले महां से निकल जाओ अलग कंपनी में जॉब लो या फिर जो है महां खुद को एड्जेस्स कर लो दुनिया आपको कुछ देन चली जिवन जिना है तो उसका निर्मान आपको करना पड़ेगा जो हो रहा है एक तो उसको स्विकार करो या आपको लगता है कि ने इससे अच्छा संभव है तो उसका निर्मान आपको करना पड़ेगा एक उधान की दरूपे आपको बोलता हूं कि आप ऑफिस से या फैक बच्के होए। महसूस करते हो। घर में जाके चाय, नास्ता, शाम का लेते हो फिर टीवी के सामने बैठे हो। फिर कहना खाएगे फिर आँ टीवी के साथ में बैठेंगे लेट रात तक डिश्चे बैठेंगे पत्नी को आपसे कुछ बात करना है तो उसकी बात सुनेंगे नहीं पतनी को दिन बर का जो कुछ हुआ उसको आपको पताने कया है उससनेंगे नहीं ब goed अपनी बच्चों को लेकर माईके चली गई तो आपको यह देखना है कि जो भी आपके लाइफ में खराबा हो रहा है तो वो इसलिए हो रहा है कि आपने उसके बारे में कुछ खिया नहीं कुछ भी किया नहीं है आप सिर्फ कंप्लेंड करते रहें तो आपको यह शक्तिशाल बनो है ना और फिर वो उसमें काम करेंगे तो आगे जाके कुछ ब्रेडाउन होंगा नहीं कि यह वो कार आप चला रहे हैं कार की आपकी सर्विसिंग आपने नहीं किया है तो एक दिन रात को आपको रस्ते के बाजु में कार जब बंद होंगी तो रात को बारा बजे दो जो जे काल खराब होगी करके बैठना पड़ेगा या फिर आपका पेट खराब होगे आपकी तब्यदाश खराब है क्योंकि आपने कल रात को या कल दिन में आपको ऐसा कुछ लग रहा था कि तब्य ठीक नहीं है उस में आपने डॉक्टर से कुछ सलामश्वरा नहीं किया और टीटमेंट नहीं लिया एदि आपको कंपने से कोई प्राब्लेम आता है वाश से कोई प्राब्लेम आता है समझ लो कि जो भी काम हो रहा था आप इसमें वहाँ पेंडिंग पेंडिंग करते गए और एक दिन बास ने एकडम ब्लास करके आपके उपर तो डाल दिया जो बीको भी हो रहा है वो आप समय पे जो समय पेंड़ेंग ऑना हो समय पे चाम नहीं करते हो कंप्लेंड करते हो जाता है और इक दिन बहुत-बड़ी सीब आती है और फिर हम बोते हैं जाता है मेरा नसीब ख़राब हे ए एक लिए डिन अ रिक्वेस्ट करने का है किसको कि मैं क्या मैं आपको बिंदी कर सकता हूं रिक्वेस्ट कर सकता हूं क्या मैं एक्षन ले सकता हूं मैं इसमें क्या कर सकता हूं देखना है और अपनी जिन्दगी शक्तिशाली बनाने की है आपके संपर में काफी सारे लोग होंगे जिनको इस ताइम ही है, डिपरेशन है, उसमें रहते हैं, यह वीडियो काफी सारे लोगों को फैला दो, आपके गुरूप में शेयर करो, उनको बताओ, कि वह आप, जो भी सहन कर रहे हैं, जा भी आपको लगता है कि मैं सहन कर रहा हूं, मैं मुसीबत में हूँ, देखो आप कंप्ल इनने बाद, वहाँ जो बेल का चिन्दा आता है उसको भी क्लिक करो, ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहली बार आजाएगा, थैंक्यू बेरी मच्छ